Which of the following is most likely a mismatch तो बेसिकली इसमें क्या है, इन्होंने ये प्रोसेसेस दिए हुए हैं वैन आर्कल मेथड मोंड प्रोसेस और इसमें बताया कि मेटल इनको यूज़ करते नहीं। देखिए गाइज प्रोसेस में तो ज़्यादा हम डीप नहीं जा रहे क्योंकि मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ और उसमें बता दूँगा, लेकिन आपको एग्जाम्पल दूंगा इसमें ताकि आपको और थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि शॉर्ट में, है ना। तो देखिए लिक्विफिकेशन प्रोसेस जैसा आपको पता है कि पहली बात तो एक हाई जो हर्थ होती है उसमें आपको मेटल को आपको डालते हैं, वो गर्म होता रहता है, ठीक है, इम्प्योरिटीज़ उसकी पीछे बीच में रह जाती है और जो आपका जो मेटल है वो यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है। बेसिकली लिक्विफिकेशन जो प्रोसेस है वो ये है। और जो ये यूज़ किया जाता है आपका टिन के लिए यूज़ किया जाता है, लेड के लिए यूज़ किया जाता है, मरकरी के लिए यूज़ किया जाता है, बिस्मथ के लिए यूज़ किया जाता है बेसिकली, ठीक है। तो इनके लिए यूज़ किया जाता है। तो फिलहाल अब जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको इसी को ही समझें, ये आपका जिंक इसके लिए यूज़ नहीं होता, ठीक है। तो फिलहाल तो अभी मुझे दिख रहा है कि ये मेरा इनकरेक्ट आंसर हो गया, मतलब या यूं कहूँ तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया, करेक्ट आंसर हो गया, मिसमैच पूछा हुआ है, ठीक है। नाउ कॉपर और इलेक्ट्रोलाइसिस, देखिए जो इलेक्ट्रोलाइसिस आपका मेथड यूज किया जाता है वो जैसे सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, इनके लिए यूज किया जाता है, या एल्यूमिनियम हो गया, ठीक है। तो जैसे जिंक था यहाँ, अगर इलेक्ट्रोलाइज होता तो ये करेक्ट होता, तो फिलहाल ये स्टेटमेंट सही है। टाइटेनियम और यह वैन आर्कल, देखिए वैन आर्कल मेथड है जो आपका दो एलिमेंट होंगे, एक तो जिरकोनियम एंड टाइटेनियम, इन दो एलिमेंट्स के लिए यूज़ किया जाता है, और तो ऑब्वियसली ये स्टेटमेंट सही है। अगेन मोंड प्रोसेस आपका जो है, मोंड प्रोसेस आपका बहुत फेमस प्रोसेस है और ये आपका आ, जो निकिल है उसके लिए यूज़ किया जाता है, जिसमें आपको आ, आपका जो कार्बन मोनोक्साइड के साथ आपके एलिमेंट को हीट किया जाता है, राइट। और ये आपका एन आई सी ओ फोर, आपका ये यहाँ पे लिख देता हूँ, एन आई सी ओ फोर में कन्वर्ट हो जाता है। फिर अगेन इसको जब आप फिर आगे हीट करते हुए बहुत ज़्यादा, जस्ट लाइक फोर सिक्सटी केल्विन टेम्परेचर पे, तो ये निकिल और कार्बन मोनोऑक्साइड अलग से निकल जाता है। तो अब आप कहोगे कि ये निकिल तो यहाँ पे था, फिर निकिल यहाँ पे आ गया। बेसिकली गाइस ये इम्प्योर है और ये प्योर है, ठीक है। तो आई होप गाइज आपको समझ में आएगा। जो फिलहाल करेक्ट आंसर है आपका जिंक है, ये कि जो इनकरेक्टली मैच्ड है, ठीक है।